हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा जो पेट का एग्ज़ाम हुआ था 2021 में, उसी के आधार पर लेखपाल भर्ती के लिए कट ऑफ जारी कर दिया गया है। तो बहुत से कैंडिडेट्स बता रहे थे कि अलग अलग यूट्यूब चैनल वाले बता रहे हैं कि आ, कोई बता रहा है 90 परसेंट जाएगा, कोई बता रहा है 92 परसेंट कट ऑफ जाएगा। इस तरह से काफ़ी आप लोग परेशान थे और बच्चे काफ़ी दिक्कत में थे कि जो है इतना कट ऑफ जाएगा तो हमारा होगा ही नहीं। तो हमने इस पर वीडियो भी बनाया था और बताया था कि इतना कट ऑफ मार्क्स नहीं जाएगा, कट ऑफ मार्क्स बहुत डाउन जाएगा, सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव के बीच में रहेगा, ऐसा हमने बताया था। वीडियो अभी अभी अवेलेबल है चैनल पर, आप जाके देख सकते हैं। तो आ, इस तरह से जो ये यूट्यूब चैनल वाले हैं उल्टा सीधा बताते हैं कि इतना कट ऑफ जाएगा, इतना कट ऑफ जाएगा, या तो आपको लोग बेवकूफ़ बनाते हैं आ, या ये लोग कोई आइडिया नहीं होती है, इनको डाटा एनालिसिस करना आता नहीं है। जब भी आप कम, कोई भी एग्ज़ाम देने जाते हैं तो देखे होंगे आ, इसमें कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिनके घर के पास सेंटर पड़ गए, चले गए एग्ज़ाम देने, कुछ के माँ बाप ने डांटा तो चले गए एग्ज़ाम देने, कुछ लोग पिकनिक मनाने पर्पज़ से चले जाते हैं, चलो इसी बहाने घूम आते हैं। तो इस तरह से देखोगे सत्तर से अस्सी परसेंट तो ऐसे ही कैंडिडेट्स होते हैं जो विदाउट प्रिपरेशन पहुंच जाते हैं। पंद्रह से बीस परसेंट ही कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो अच्छे से तैयारी करके जाते हैं और वही आपके कॉम्पिटिटर हैं, उन्हीं के बीच में कंपटीशन होता है। तो ऐसे में आप देखोगे सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चे जो बिलो फिफ्टी रहेंगे क्योंकि वो स्कोर कर ही नहीं सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि हर व्यक्ति का हर सब्जेक्ट स्ट्रांग नहीं होता है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका मैथ अच्छा होता है, कुछ ऐसे होते हैं मैथ उनका कमज़ोर होता है, कुछ का साइंस अच्छा होता है, कुछ का साइंस अच्छा नहीं होता है, कुछ लोग हिस्ट्री अच्छे से याद कर लेते हैं जल्दी से और कुछ लोगों को हिस्ट्री याद ही नहीं होता है, है ना। तो आप देखोगे कि अलग अलग कैंडिडेट्स के लिए आ, कुछ वीक पोर्शन होता है, कुछ स्ट्रांग पोर्शन होता है। और आपने एग्ज़ाम दिया होगा, एग्ज़ाम देकर जब आप आते हो घर पर और घर पर आके क्वेश्चन पेपर मिलाते हो तो देखते हो दो चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसका आंसर आपको हंड्रेड परसेंट आ रहा होता है और उसके बावजूद भी गलत करके आ जाते हो। तब आपको लगता है ये क्वेश्चन तो हमें आ रहा था और इसको भी हम गलत करके आ गए। तो ऐसा नहीं कि आप ही ऐसा मिस्टेक करते हैं, ऐसा सभी लोग करते हैं, सभी के साथ ऐसा होता है। कुछ क्वेश्चन होते हैं, दो चार क्वेश्चन जो हम जानबूझ करके कर सकते हो, ठीक से पढ़ते नहीं हैं, या तो या तो गोला बनाने में गलती हो जाती है, रंगने में गलती हो जाती है, तो उस तरह से हम लोग गलती कर जाते हैं। तो इसलिए जब भी कोई व्यक्ति ऐसा बताए कि हाँ 90 परसेंट जाएगा या 92 परसेंट जाएगा, तो उसके बातों पर ध्यान मत दिया करिए, खुद एनालिसिस किया करिए। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जनरल का जो है कट ऑफ गया है 62.96, उसी तरह से ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का भी इतना ही गया है। एससी के लिए देख सकते हैं यहाँ पर 61.80 और एसटी के लिए 44.71 नंबर गया है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है, परसेंटाइल के अकॉर्डिंग नहीं देखना है, बल्कि नॉर्मलाइज जो स्कोर हुआ है, नंबर आया है, उसके हिसाब से आपको चेक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित जो हैं 49.84 और विकलांग हैं तो 51.12 और महिला के लिए 64.74 और भूतपूर्व सैनिक हैं तो आपका 0.91 गया है नंबर। तो इस तरह से देख सकते हैं ये कट ऑफ मार्क्स गया है। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो अपना चेक नहीं कर पा रहे हैं, तो आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके अपना डिटेल भर करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके आ, जो है सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ, यानी मेंस के लिए आप सेलेक्टेड हैं कि नहीं है, उसमें आपको पता चल जाएगा। उसमें अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो उसमें लिख करके आ रहा है कि you are eligible for mains, और अगर नहीं है तो उसमें नहीं आ जा रहा है कि आपके सेलेक्ट एलिजिबल नहीं है। तो आप चेक कर सकते हैं अपना। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने आ, इसका लिंक दे रखा है। और अगर आपके पास कोई क्वेरी है, कोई बात नहीं समझ में आती है, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर से संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के नए नए अपडेट्स आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इसके बारे में जानकारी मिल सके। और हमारे चैनल पर आप लोगों की तैयारी के लिए, यानी जो लेखपाल मेंस का एग्ज़ाम होने जा रहा है उसकी तैयारी के लिए कोर्सेज शुरू किया जा रहा है, तो उससे भी आप जुड़ करके अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकते हैं। और UP triple C PET two thousand twenty one two के लिए भी बैच शुरू किया जा रहा है, उसको भी आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube चैनल जुड़ने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।